Hello guys, welcome to Unacademy. मैं हूं अनिकेत अग्रवाल एंड इस सीरीज़ में हम करते हैं डेली Current Affairs. तो जो भी इंपॉर्टेंट Current Affairs होते हैं हमारे प्रीलिम्स के रिलेटेड या G S one two three four से रिलेटेड, उन सभी को हम इसमें डिटेल में डिस्कस करते हैं। एंड उससे रिलेटेड मैं आपको हमेशा कहता हूं कि वीडियो के एंड में आप उसको खुद से समराइज़ करो, उसका 100 से 150 वर्ड्स के अंदर अपने नोट्स बनाओ या आंसर राइटिंग की तरह लिखो एंड आप उसको मुझे सेंड भी कर सकते हो फॉर इवैल्यूएशन या नीचे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हो। इस सीरीज़ के अंदर हम कॉम्प्रिहेंसिवली कवर करते हैं बहुत सारी अलग अलग चीज़ें। तो हम न्यूज़पेपर्स को कवर करते हैं, योजना, पीआईबी, कुरुक्षेत्र, तो कहीं से भी जो इंपॉर्टेंट Current Affair आता है, ईपीडब्ल्यू से आता है एंड सो ऑन, उन सभी चीज़ों को हम यहाँ पे कवर करते हैं। मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आपको मेरे ये वीडियोज़ अच्छे लगते हैं, मेरा कंटेंट अच्छा लगता है एंड आप मुझसे पर्सनल गाइडेंस चाहते हैं तो आप अनअकैडमी का प्लस सब्सक्रिप्शन ज़रूर खरीदिए। आप इसे एक महीने के लिए खरीद सकते हैं, तीन महीने के लिए ले सकते हैं, सिक्स मंथ्स ले सकते हैं और ट्वेल्व और ट्वेंटी फोर मंथ्स का भी ले सकते हो। एंड जब भी आप सब्सक्रिप्शन को लो तो आप मेरा कोड यूज़ करो जो कि है ए एन आई सेवन। इससे क्या होगा, आपको टेन परसेंट एडिशनल डिस्काउंट मिलेगा एंड मेरा भी कुछ हेल्प हो जाएगा। So if you want to support me तो आपको ये सब्सक्रिप्शन मेरे डिस्काउंट कोड से लेना चाहिए। इसके बहुत सारे बेनिफिट्स हैं जो हम वीडियो के एंड में डिस्कस करेंगे। तो रिसेंटली ईरान ने ड्रॉप कर दिया है India को Chabahar Rail Project से। तो आप सबको पता है Chabahar port को हमने कई बार डिस्कस किया है, बहुत इंपॉर्टेंट पोर्ट है और ये ग्वादर पोर्ट जो पाकिस्तान में है China के अंदर, उसको कहीं ना कहीं टैकल करती है। तो चाबहार में एक रेलवे प्रोजेक्ट भी था, इसके अंदर क्योंकि India funding डिले कर पाया कर दिया है India ने, तो इसके कारण ईरान ने India को वहाँ से ड्रॉप कर दिया है। So India has been dropped out from the construction of a railway line from Chabahar port to Zahedan. तो Zahedan तक इस रेलवे लाइन ने जाना था along with the border of Afghanistan, as Iranian government has decided to proceed with the construction on its own. और अब ईरान की जो गवर्नमेंट है वो कह रही है कि हम इसकी कंस्ट्रक्शन खुद से ही कर लेंगे और India को, India ने क्योंकि फंडिंग लेट कर दिया है तो अब हमें India की ज़रूरत इसमें नहीं है। The agreement was signed by India and Iran four years ago to build a railway line. ये जो agreement है ये चार साल पुराना है एंड ये प्रोजेक्ट जो है काफ़ी ज़्यादा डिले हो गया है। गवर्नमेंट ऑफ India ने बहुत ज़्यादा फंडिंग में डिले कर दिया है और प्रोजेक्ट जो था वो स्टार्ट ही नहीं हो पाया। तो किक स्टार्ट ना होने के कारण काफ़ी ज़्यादा दिक्कतें फेस करनी पड़ी ईरान की गवर्नमेंट को। तो अब ईरान की गवर्नमेंट कह रही है हम खुद से ही इसको जो है चला लेंगे, खुद से ही इसको आगे बढ़ा लेंगे। मोहम्मद इस्लामी जो कि ईरान के ट्रांसपोर्ट और Urban Development Minister हैं, उन्होंने inaugurate किया था इस ट्रैक को जो कि Chabahar-Zahedan लाइन है, सिक्स ट्वेंटी एट किलोमीटर्स की है और ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये बॉर्डर करती है Afghanistan को। तो बेसिकली अगर आप इस रेलवे लाइन का इस्तेमाल करते हैं तो आपको Afghanistan तक का जो रास्ता है वो खुल जाता है, Afghanistan तक का जो रास्ता है वो मिल जाता है, जिससे आगे आप सेंट्रल एशिया को कनेक्ट कर सकते हो एंड अल्टीमेटली आपको ट्रेड के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद रहेगा, ट्रेड बहुत ज़्यादा प्रॉस्पर कर सकता है। तो India के लिए भी इसीलिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट था। अब India की वजह से क्यों डिले हो रहा है यहाँ पे फंडिंग के अंदर या किसी भी चीज़ के अंदर, उसके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। तो इसमें जो India का जो मेन वरी था वो बेसिकली एक डिप्लोमेटिक प्रेशर था।
कहाँ से? यूएसए से। India को लगता था क्योंकि ईरान और जो यूएसए हैं वो आपस में काफ़ी ज़्यादा आप कह सकते हो अगेंस्ट चल रहे हैं, ईरान न्यूक्लियर डील, उसके बाद ईरान के ऊपर सैंक्शंस और बहुत सारे आप कह सकते हो कि इनके अच्छे रिलेशंस नहीं रहे हैं, यूएसए बहुत ज़्यादा बुराई करता है ईरान की। तो उसी कारण से अगर India ईरान में ज़्यादा इंटरेस्ट दिखाएगा, ईरान को डेवलप करने की कोशिश करेगा या वहाँ पे फंडिंग करेगा, तो हो सकता है यूएसए हमसे नाराज़ हो जाए, जो कि हम अफोर्ड नहीं कर सकते। तो कहीं ना कहीं एक डिप्लोमेटिक प्रेशर था, एक धर्म संकट था कि India क्या करे क्या ना करे। तो India ने क्या किया, जो हम सब करते हैं, डिले करना शुरू कर दिया, रिस्पॉन्स देना कम कर दिया। अब उसी से नाराज़ होकर आप कह सकते हो कि ईरान की गवर्नमेंट कह रही है कि आप ड्रॉप आउट हो गए हैं और हम ये काम खुद ही कर लेंगे। The United States has provided sanctions waiver for the Chabahar port. There has been difficulty in finding partners and suppliers as they can be targeted by USA. Because of the US sanction, India has already zeroed out its oil import from Iran due to US sanctions. और यूएसए की सैंक्शंस का ही ये असर था कि India ने अपना जो ऑयल इंपोर्ट है ईरान से वो भी लगभग ज़ीरो के करीब कर दिया है, वो भी लगभग बंद कर दिया है। और अब इसका जो सारा फंडिंग है लगभग 400 मिलियन डॉलर्स का, वो ईरान नेशनल डेवलपमेंट फंड से आएगा, जिससे कि इस रेलवे प्रोजेक्ट को बाईस बाईस मार्च 2021 तक ख़त्म किए जाने की उम्मीद लगाई जा रही है। The railway project was meant to be a part of India's commitment to the trilateral project which was signed between India, Afghanistan and Iran. ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। ये जो रेलवे प्रोजेक्ट है ये एक ट्राइलेटरल प्रोजेक्ट के बीच में आता था, तो एक कहीं ना कहीं ट्राइलेटरल चीज़ों को कनेक्ट करना और एक ऑल्टरनेटिव ट्रेड रूट लेके आना जिससे कि Afghanistan का भी डेवलपमेंट हो, प्लस Afghanistan के थ्रू सेंट्रल एशिया से कनेक्शन हो पाए। तो ऑल्दो Afghanistan एक लैंडलॉक्ड कंट्री है, लेकिन इसका जो कनेक्शन है थ्रू सेंट्रल एशिया वो बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि सेंट्रल एशिया अगर आपको पहुंचना है तो Afghanistan is the best place जहां से कि आप सेंट्रल एशिया में कनेक्ट हो सकते हैं। तो इसीलिए ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ थी India के लिए, क्योंकि अगर India का डायरेक्ट बॉर्डर Afghanistan से नहीं लगता, जो एरिया लगता है वाखान कॉरिडोर वाला, वो पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर में है। तो थ्रू ईरान हम Afghanistan में एंटर करें जिससे कि हम सेंट्रल एशिया के ट्रेड को कंट्रोल कर सकें। एंड वहाँ पे वैसे ही India की सॉफ्ट पावर बहुत ज़्यादा है, जैसे अजरबैजान जैसे जो देश हैं या उज़्बेकिस्तान जैसे जो देश हैं वो इंडियन कल्चर को, इंडियन मूवीज़ को, इंडियन टीवी को, सिनेमा को काफ़ी ज़्यादा एंजॉय करते हैं। ऑफकोर्स हमारे जैसे कपड़े वगैरह भी वो पहनना पसंद करते हैं। तो इन सभी चीज़ों के कारण हमारा ट्रेड वहाँ पे बहुत ज़्यादा बढ़ सकता है और हम डायरेक्ट ट्रेड बेनिफिट्स वहाँ से मिल सकते हैं। तो एक ऑल्टरनेटिव ट्रेड रूट आना था, एक ट्राइलेटरल एग्रीमेंट था between India, Afghanistan and Iran. And इसको कंस्ट्रक्ट कौन कर रहा था, ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है, state owned Indian Railways Construction Limited, I I R Con बोलते हैं इसको, और ईरानियन रेलवेज। तो I R Con and Iranian Railways ने मिलकर इसको कंस्ट्रक्ट करना था। Prime Minister Narendra Modi has visited Tehran in May 2016 to sign the Chabahar agreement with Afghanistan. President Afghan, uh, Ashraf Ghani, Iranian President Rouhani. तो प्राइम मिनिस्टर मोदी भी इसमें शामिल थे।
इसके अलावा एक एमओयू भी साइन किया गया था, memorandum of understanding with Iranian railway ministers. The MOU stated that the construction of the Chabahar-Zahedan railway as a part of transit and transport corridor in the trilateral agreement between India, Afghanistan and Iran. तो इस चीज़ को हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। As per the agreement, Iran has also promised to provide a superstructure work, यानी कि कंस्ट्रक्शन वर्क हम प्रोवाइड करेंगे, सर्विसेज हम प्रोवाइड करेंगे एंड फाइनेंस भी हम करेंगे, जो कि sixteen, one point six billion dollars का था। तो अपने आप में एक बहुत ह्यूज अमाउंट हम वहाँ पे इन्वेस्ट करने जा रहे थे। So with this we have completed the topic. I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। Thank you for watching. तो देखिए, सबसे पहली जो चीज़ है वो है कि आप अपने फेवरेट टीचर से सीख सकते हैं। तो इसके अंदर कोई टीचर्स के ऊपर बंदिश नहीं है। बहुत बार ऐसा होता है कि आप ऑफलाइन कोचिंग में जाते हैं और आपको वहाँ पे पॉलिटी पढ़ाने वाले सर जो हैं वो अच्छे लगते हैं और उनका पॉलिटी आपको समझ में भी आता है, लेकिन हो सकता है इकोनॉमिक्स या हिस्ट्री या कोई और सब्जेक्ट है जो आपको नहीं समझ में आता या आप उन टीचर से नहीं समझना चाहते, किसी और टीचर से पढ़ना चाहते हैं। तो उस केस में आपको एक्स्ट्रा खर्चा करना पड़ता है, कहीं और जाना पड़ता है। लेकिन Unacademy प्लस में ऐसा नहीं है। आपको जिस भी टीचर से जो सब्जेक्ट समझ में आता है आप उससे वो पढ़ सकते हैं। तो आपने ए सब ए टीचर से सपोज कीजिए पॉलिटी पढ़ा, आपको अच्छा लगा, लेकिन ए टीचर का ज्योग्राफी आपको अच्छा नहीं लगा, तो आप किसी और बी टीचर के पास जाकर भी उस सब्जेक्ट को पढ़ सकते हैं और उसमें कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है कि आप कितनी मर्जी बार टीचर्स को स्विच कर सकते हैं। अपने हिसाब से जो आपको बेस्ट कॉम्बिनेशन ऑफ टीचर्स लगता है आप उनके जो लेक्चर्स हैं वो देख सकते हैं और अपना सिलेबस घर बैठे-बैठे आराम से पूरा कर सकते हैं। सेकंड, यहाँ पे आपको डेडिकेटेड डाउट क्लियरिंग सेशंस मिलते हैं, तो यानी कि आपके सारे डाउट्स जो हैं वो टू द पॉइंट बिल्कुल साथ के साथ ही निपटारा कर दिया जाता है। तो निप इन द बड हो जाता है, ताकि कोई भी डाउट ऐसा ना हो जो लिंगर ऑन करता रहे और बाद में आपको प्रॉब्लम क्रिएट करे, रिवीजन के टाइम पे आपको प्रॉब्लम आए, तो आपके सारे डाउट्स को स्पेसिफिक सेशंस के अंदर कंप्लीटली कवर कर दिया जाता है। अगेन, जो बहुत बार आपकी ऑफलाइन क्लासेस हैं उसमें ऐसा नहीं हो पाता क्योंकि बच्चे बहुत ज़्यादा होते हैं, लेकिन यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं है। यहाँ पे आपका क्लियरिंग डाउट सेशन चलता रहेगा, आपके डाउट्स जो हैं वो क्लियर होते रहेंगे। उसके बाद आपको एक ही सब्सक्रिप्शन के अंदर मल्टीपल जो कोर्सेज हैं वो मिल जाते हैं और आपको अनलिमिटेड एक्सेस मिल जाता है पूरी Unacademy लाइब्रेरी का। तो सपोज़ कीजिए आप पीसीएस की भी तैयारी कर रहे हैं एंड आईएएस की भी तैयारी कर रहे हैं। अब आईएएस के बीच में आपके यूपीपीसीएस का एग्जाम निकल आता है, तो उस टाइम पे आपको यूपीपीसीएस के लिए कोई स्पेसिफिक कोर्सेज देखने हैं, स्पेसिफिक लेक्चर्स देखने हैं, तो आप वो भी इसी सब्सक्रिप्शन के अंदर देख सकते हैं। तो एक ही सब्सक्रिप्शन आपको अलग अलग एग्जाम्स की तैयारी बेसिकली करा रही है, तो एक ही सब्सक्रिप्शन से आपको बहुत कुछ मिल जाता है। तो अगेन अगर आप अच्छे से इसका फ़ायदा उठाएं तो आप मल्टीपल एग्जाम्स भी क्रैक कर सकते हैं और जो आपकी बेस्ट जो आपको जॉब लगती है आप उसको रख सकते हैं। तो एक ही सब्सक्रिप्शन में आपको बिना डबल पैसे खर्च किए आपकी अच्छे से सारी तैयारी हो जाती है। एंड अगेन घर बैठे बैठे, क्योंकि घर बैठे बैठे एक बहुत बड़ा कंफर्ट है और आपके बहुत सारे पैसे बचते हैं, क्योंकि आप देखिए अगर आप ऑफलाइन कोचिंग में जाते हैं तो आपका एक तो आने जाने का खर्चा लगता है उसमें, उसके बाद कई बार पार्किंग फ़ीस लगती है, उसके बाद अगर आप किसी दूर अपने आप गांव में रहते हैं या आपके शहर के आसपास कोई कोचिंग नहीं है तो आपको जाके रहना पड़ता है, उसमें आपका मंथली एक्सपेंडिचर बहुत बढ़ जाता है, आपका खाने का, रहने का और अन्य चीज़ों का खर्चा बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, तो वो सारे के सारे आपके खर्चे इसमें दूर हो जाते हैं। उसके बाद यहाँ पे रियल टाइम इंटरेक्शन है टीचर्स के साथ, तो ऐसा नहीं है कि वीडियोस चल रही हैं तो आप टीचर से बातचीत नहीं कर सकते या उनसे जुड़ नहीं सकते, बल्कि यहाँ पे आपका जो कनेक्ट है वो अच्छे से होता है। आप लाइव चैट के अंदर क्वेश्चंस पूछ सकते हैं, टीचर साथ के साथ आपको एक्सप्लेन कर सकते हैं। उसके बाद आप पर्सनलाइज डाउट सेशंस ले सकते हैं जिसके अंदर आप टीचर से बात कर सकते हैं। तो टीचर्स के साथ आपका इंटरेक्शन जो है वो पूरा अच्छे से रहेगा, जैसे कि आपका ऑफलाइन क्लासेस में रहता है। तो आप इस चीज़ को तो बिल्कुल मन से निकाल दीजिए कि टीचर्स के साथ इंटरेक्शन नहीं हो पा रहा या डाउट्स जो है वो बच जा रहे हैं, डाउट्स क्लियर नहीं हो पा रहे। इसके अलावा आपको यहाँ पे अनलिमिटेड टेस्ट सीरीज मिलेगी। तो एग्जाम से पहले सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है कि आपने कितने टेस्ट किए, क्योंकि जितने टेस्ट किए और स्पेशली जो हम टेस्ट में गलत करते हैं चीज़ें वो हमें ज़रूर याद रह जाती हैं। तो इसलिए टेस्ट के अंदर की जो गलतियां हैं वो आपकी बार बार रिवाइज होंगी। तो आपको अलग से टेस्ट सीरीज़ के लिए कोई पेमेंट नहीं करना, इसके अंदर आपके अनलिमिटेड टेस्ट सीरीज़ रहेंगी जिसको आप ज्वाइन कर सकते हो। इसके अलावा हर क्लास के आपको पीडीएफ नोट्स मिलेंगे एंड पीडीएफ भी आपको दोनों तरह से मिलेंगे, एनोटेटेड और बिना एनोटेटेड। तो अगर प्लेन सपोज कीजिए आपने कोई एमसीक्यू का कोर्स लगाया और उसके अंदर आपने प्लेन पीडीएफ फाइल ले ली, तो आप बाद में उसको खुद से प्रैक्टिस कर सकते हो कि आपको कितने क्वेश्चंस याद हो गए। एंड बाद में आप उसे अनएनोटेड जो एनोटेटेड है जिसमें टीचर्स ने आपको आंसर्स और रीजंस वहाँ कराए हैं उसके साथ मैच करके देख सकते हो कि आपकी रीजनिंग कितनी करेक्ट थी। तो इस तरीके से आपकी एमसीक्यूज़ की प्रैक्टिस बहुत अच्छी हो जाती है। प्लस आपको जो थ्योरेटिकल चैप्टर्स हैं उनके भी हर एक चैप्टर के हर एक वीडियो के पीडीएफ नोट्स दिए जाते हैं। इसके अलावा आपका फुल सिलेबस कवरेज होता है। बहुत बार बच्चे ऐसे भी होते हैं जो कहते हैं कि हमारा जो सिलेबस है वो अधूरा रह गया, सर ने एनसीईआरटीज नहीं कराई या कुछ नहीं कराया, कुछ ना कुछ किसी ना किसी कोचिंग पे कुछ रह जाता है। तो बहुत सारी कोचिंग्स जो है वो कंप्लीट भी करा देती हैं, लेकिन कुछ बच्चों का रह जाता है। लेकिन Unacademy पे आपको पूरा पाठ्यक्रम कराया जाएगा, पूरा सिलेबस आपका कवर किया जाएगा। एंड इसके अंदर एक और एडवांटेज है, वो ये है कि अगर आपको लगता है किसी टीचर ने कोई टॉपिक मिस कर दिया या कोई टॉपिक आपको ठीक से समझ नहीं आया, तो आप वो स्विच करके दूसरे टीचर का सेम टॉपिक सर्च कर सकते हो, देख सकते हो। उसके अंदर भी आपको कोई रोक नहीं है, कोई आपके एक्स्ट्रा चार्जेस नहीं है। एंड लास्टली आप सभी वीडियोस को डाउनलोड कर सकते हो और ऑफलाइन भी देख सकते हो। ये अगेन बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, स्पेशली उन लोगों के लिए जो कि किसी रिमोट एरिया में रहते हैं या फिर किसी भी रीज़न से वहाँ पे इंटरनेट की रिसेप्शन अच्छी नहीं आती। जैसे सपोज करो अभी साइक्लोन वगैरह आ गया था, तो इंटरनेट रिसेप्शन जो थी बहुत सारे एरियाज़ में India में, वो कोस्टल एरियाज़ की तरफ वो काफ़ी ज़्यादा डाउन हो गई थी। उस केस में अगर आपने सब कुछ डाउनलोड करके रखा हुआ है तो आपका सिलेबस, आपकी पढ़ाई नहीं रुकती और आप साथ के साथ उन चीज़ों को रिवाइज़ कर सकते हो, उन चीज़ों को देख सकते हो और आपका जो पढ़ाई का नुकसान है वो कहीं ना कहीं अवॉइड हो जाता है। प्लस आपका डाटा भी बचता है। तो अगेन क्योंकि आप बार बार अगर चलाओगे तो आपका डाटा यूज़ होगा, तो उस केस के अंदर आप एक बार ऑफलाइन सेव करके रख लोगे तो उसे जितनी मर्जी बात आप रिपीट पे चला सकते हो और ऑफलाइन सारी की सारी वीडियोज़ को देख सकते हो। तो ये अगेन एक बहुत बड़ा एडवांटेज होता है। तो ये कुछ एडवांटेजेस मैंने बताया आपको क्यों ज्वाइन करना चाहिए Unacademy प्लस। अगर आपको लगता है कि Unacademy प्लस का सब्सक्रिप्शन अच्छा है, आप हमारी वीडियोस देखते हो, हमारी क्वालिटी देखते हो, तो आप ज्वाइन करेंगे तो आपको टेन परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा using the code A N I seven.
तो इस कोड से आपको टेन परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा। तो आपका जो नेट अमाउंट है वो काफ़ी कम आ जाता है। और मैंने आपको शुरू में भी जैसा बताया था, अगर आप दो साल का सब्सक्रिप्शन इकट्ठे ले लेते हो तो आपको सेवेंटी फाइव परसेंट तक डिस्काउंट मिल रहा है और plus ten percent extra discount भी मिल रहा है using the code A N I seven. तो अगेन ये बहुत अच्छी डील है अगर आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो। सो आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। Thank you for watching this video and have a nice day.